दोस्तों, आप भी चाहते हैं आपकी हेड टू हेड की टीम इतना अच्छा परफॉर्म करे? 2000 में बासठ रैंक आपको भी मिली थी ये टीम। ये देखिए 2000 में 59 रैंक, ये जीएल की टीम नहीं है, ये हेड टू हेड की टीम है दोस्तों। और 1500 में सैंतीस रैंक, टीम भी देख लीजिए, कोई ज़्यादा पुराना मैच नहीं है दोस्तों। ये देखिए एक सौ छियासठ और स्टब्स और कोइट्जर। अब सबसे बड़ी बात देखिए, कोइट्जर को केवल उनतीस परसेंट ने लिया है और स्टब्स को केवल 28 परसेंट ने लिया है, और ये हमारा वीसी था, है ना। अब आप कहेंगे ये टीम मिली कहाँ पे थी, मतलब अगर ये टीम मिली है तो मिली कहाँ पे थी, है ना। दोस्तों ये टीम मिली थी यूट्यूब वीडियो में, मैं फिर बता रहा हूँ, टेलीग्राम पे नहीं, यूट्यूब वीडियो पे ये टीम मिली थी, है ना। और इस टीम को बनने में लगे थे सिर्फ पंद्रह मिनट, यानी कि अगर आप ये वीडियो देख लो, केवल ये पंद्रह मिनट की वीडियो देख लो, आपका भी दो हज़ार में सैंतीस रैंक आएगा, आपका भी दस बारह रैंक आएगा, है ना। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर आप भी चाहते हो पूरे IPL की आपको पंद्रह मिनट में प्राइम टीम मिले सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब पे, ठीक है, तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और जैसे ही बेल आइकन आए ऑल पे क्लिक कर देना। एक और बात यार, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट इतनी बढ़िया टीम्स आपको मिल रही है, एक लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है, एक लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं Udcra के स्टाइल में प्राइम टीम, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट। रैंक आपने देख लिया हमारी टीम का, सब्सक्राइब किया कि नहीं किया? सब्सक्राइब तो सबने कर लिया है, खैर लाइक करना भूल गए होंगे, लाइक भी कर देना यार। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले विकेट कीपिंग में हमें तीन विकल्प दिए जा रहे हैं, चार सेक्शंस होते हैं, पहले सेक्शन के ऊपर बात चल रही है। विकेट कीपिंग में हमें तीन विकल्प दिए जा रहे हैं। सबसे पहले इन तीनों का बैटिंग लाइनअप देखा जाएगा, है ना। तो बेयरस्टो ओपनर है, तो सबसे ज़्यादा मतलब कि वेटेज इनको दिया जाएगा क्योंकि ओपन आएंगे, लेकिन दूसरी तरफ ये विकेट कीपिंग नहीं करेंगे, तो एक बात तो कमी इनकी आ गई कि केवल और केवल इनको बैट्समैन गिनो दोस्तों, इनको विकेट कीपर मत गिनो कि विकेट कीपिंग से भी आपको ये बंदा पॉइंट देके जाएगा। क्यों? विकेट कीपिंग करेगा जितेश, ठीक है, लेकिन वो आ बहुत लेट रहा है। दूसरी तरफ क्लासन आ रहा है पाँचवें नंबर पर, लेकिन फ़ायदा क्या है, वो साथ में विकेट कीपिंग भी करेगा, है ना। तो मैंने सबका आपको बता दिया कौन सा प्लेयर किस रोल के ज़रिए आपको पॉइंट्स देगा। तो सबसे पहले देखते हैं जिसके बारे में सबसे पहले बात की थी, बेयरस्टो दोस्तों मानिए चाहे ना मानिए, लेकिन अदर पॉइंट दे रहा है, विकेट कीपिंग से नहीं, लेकिन अपनी किसी ना किसी स्किल की वजह से वो अदर पॉइंट्स आपको लगभग हर मैच में दे रहा है। यानी लगभग 12 पॉइंट इसके अदर से आएंगे, बॉलिंग से इसका कोई पॉइंट नहीं आएगा, बॉलिंग ये नहीं करता। तो बैटिंग देखते हैं, बैटिंग से किस तरीके से पॉइंट देखे जाएगा। एक मैच में 30 आ रहा है, सत्तावन आ रहा है, 10 आ रहा है, 11 आ रहा है, और तो लगभग अब ये इसका स्किल थोड़ा सा सुधर गया है। पिछले दो मैचेस से कोई ना कोई पॉइंट ये बंदा देके जा रहा है। और अगर हम देखना चाहें मैच इसकी धरती पे, ये भी एक फैक्ट है दोस्तों, एक बार चेक करते हैं ना मैच कहाँ पे है।
तो मैच चंडीगढ़ यानी कि वो मुल्लापुर जो स्टेडियम है दोस्तों वहीं पे होगा मैच, महारा मुल्लापुर दोस्तों। तो मुल्लापुर में ही मैच है दोस्तों, तो भारत में, सॉरी भारत बोल गया, पंजाब में ये मैच है, तो पंजाब को फ़ायदा ज़रूर मिलेगा, है ना। तो अपने घर पे दोस्तों हर बंदा अच्छा खेलता है, तो यहाँ पे ओपनर है ना, इस लिहाज से कि ये कोई 25-30 रन भी मार गया तो वो चीज़ माइंड में रखते हुए बेयरस्टो टीम में पक्का आएगा। बात करते हैं क्लासन साहब की, तो क्लासन, ओहो दोस्तों विकेट कीपिंग से ये बंदा कोई पॉइंट नहीं दे रहा। देखो एक मैच छोड़ दे तो विकेट कीपिंग से इसका कोई पॉइंट नहीं आ रहा, हालांकि बैटिंग से ही इतने ज़्यादा पॉइंट आ रहे हैं कि ज़रूरत नहीं पड़ रही, लेकिन पिछले दो मैचेस से कुछ खास नहीं है, लेकिन फिर भी हिज क्लासन सब जानते हैं कि अगर ऊपर से विकेट जल्दी गिरी तो इसके 70-80 रन पक्के हैं, है ना। अकेला प्लेयर है एस आर एच का जो इतना बढ़िया खेल रहा है, तो क्लासन बाहर नहीं जाएगा। आगे बात करते हैं जितेश की। जितेश ये देखो हर मैच में विकेट कीपिंग से पॉइंट ज़रूर आ रहे हैं इसके, और तरीके से ना आए लेकिन 8 पॉइंट विकेट कीपिंग से ज़रूर आ रहे हैं, 4 स्टार्टिंग के मिला के। <coughs> सॉरी दोस्तों एकदम से वो गले में खराश सी हुई, लेकिन बैटिंग से इसका कोई खास पॉइंट नहीं आ रहा, आ रहा है बस छक्के चुक्के लगा के जा रहा है। तो अगर कोई प्लेयर ना मिला तो ये प्लेयर कन्फर्म है कि ये 30-35 पॉइंट एक विकेट के लगभग ये पॉइंट हमें दे के जाएगा, ठीक है। तो अगर कोई अच्छा बॉलर ना मिला, ठीक है, तो जितेश को लेने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं अभिषेक दिख रहा है यहाँ पे, और अभिषेक ने एक ओवर किया भी था, एक, एक या दो ओवर अभिषेक ने बॉलिंग भी की थी। तो देखो बॉलिंग से हालांकि कोई विकेट कभी नहीं आया इसका, लेकिन देखो ना बॉलिंग से बंदा पॉइंट नहीं देगा, ये बात तो माइंड से निकाल दीजिए कि यार ये बंदा बॉलिंग से पॉइंट देगा, और अदर, अदर के भी कोई खास पॉइंट ही हमें नहीं देगा, लेकिन ओपनर आ रहे हैं और बैटिंग से ही लगभग हर मैच में ये बंदा अच्छे खासे पॉइंट्स हमें दे के जा रहा है, तो एक प्लेयर तो कंफर्म हो चुका है, है ना। दूसरा धवन साहब, धवन दोस्तों फील्डिंग से पॉइंट ज़रूर देगा, जी हाँ दोस्तों, ओ, थोड़े बहुत ही ज़्यादा नहीं दे रहा, लेकिन बैटिंग में अगर लास्ट मैच छोड़ दें तो लगभग हर मैच में ये बंदा पॉइंट हमें दे रहा है, देखो ठीक है। और बैटिंग ऑर्डर भी इसका टॉप ऑर्डर में है। फिल्टर लगाते हैं, ऐसे स्वाद नहीं आ रहा दोस्तों, पहले लगाते हैं एस आर एच पे। तो एस आर एच में ऑप्शन हमें दिख रहा है ट्रेविस हेड का, सम्मद नहीं, तो केवल दो प्लेयर ही, तो ट्रेविस हेड यहाँ अकेले, इनको देख लेते हैं एक बार। तो ट्रेविस हेड 44, 28, 95, लेकिन बॉलिंग से नहीं दोस्तों, बॉलिंग से एक भी पॉइंट नहीं है, जो भी पॉइंट है वो सारे आपको बैटिंग में दे रहा है ये बंदा। हालांकि बॉलिंग कर सकता है लेकिन पॉइंट केवल आपको ये दे रहा है बैटिंग से, लेकिन बैटिंग ओपन कर रहा है, बहुत अच्छा भी कर रहा है, कोई 91, 24, 40, उस लिहाज से ये बंदा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों पंजाब की तरफ से कौन कौन सा ऑप्शन आ रहा है आपको। पंजाब की तरफ से शशांक आ रहा है, ये आ रहा है, आशुतोष शर्मा का भी पिछले मैच में बहुत एक अच्छा ऑप्शन आया दोस्तों, बहुत खुशी हुई कि एक यंग टैलेंट भारत का उभर के आया शशांक के साथ।
शशांक का नाम मैं इसलिए नहीं ले रहा क्योंकि वो तो सीनियर ही बन चुके हैं अभी दोस्तों, इतना अच्छा परफॉर्मेंस दिल हिल हिल गया उनका बैटिंग देख के। तो दोस्तों ये बंदा है जो आपको बॉलिंग से कोई पॉइंट नहीं देगा, विकेट कीपर है, विकेट कीपिंग से भी कोई पॉइंट नहीं देगा आपको, लेकिन बैटिंग से अच्छे खासे पॉइंट दे रहे हो, हर मैच में दे रहा है, ऐसी बात नहीं है। एक विकेट के पॉइंट देके जाएगा। देखो ध्यान रखो, अगर कोई प्लेयर ना मिला तो प्रभ सिमरन एंड जितेश, ये दो ऑप्शन आपके लिए खुले हैं, इनको आप ले सकते हो। और तीसरा पिक हमें दिखा शशांक सिंह के रूप में दोस्तों, हालांकि कुछ खास पॉइंट ये नहीं दे के जा रहा, लेकिन रिस्की पिक है तो हमें एक विकेट का पॉइंट ये भी देके जाएगा। तो ये तीन प्लेयर आप लोग वेटिंग में रखिए, जितेश को, प्रभ सिमरन को और शशांक को। अगर कोई बॉलर हमें पसंद ना आया तो ये प्लेयर हमारे काम आएंगे, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन, यहाँ से हमें विकल्प दिख रहे हैं दो, राजा का और सैम करन का, है ना। सैम करन जो शायद टू थ्री डाउन पे बैटिंग भी करने आएगी, और बैटिंग ऑर्डर तो देखिए सैम करन का चौथे नंबर पे, अच्छा खासा बैटिंग ऑर्डर है इसका, और ये बंदा बॉलिंग भी चार ओवर करता है। तो देखो हर मैच में पॉइंट्स देके जा रहा है अपनी बॉलिंग से अभी बैटिंग से अभी, पिछले मैच में हालांकि नहीं दिया, लेकिन एक बढ़िया प्लेयर है और हमें पता है चार ओवर करेगा और साथ में चौथे नंबर पर भी आएगा। इतना सब कुछ है तो प्लेयर को लेना पड़ेगा, है ना। अब देखिए सिकंदर राजा, राजा की बात करें तो यहाँ पे हमें दिख रहा है खेला ही पिछला मैच पहला मैच है, तो देखिए ज़रा ओवर कितने किए थे उस मैच में, है ना, हमारे पास होगा। देखो मैं जब टीम देता हूँ मैं सब कुछ देख के देता हूँ, ऐसे मैं हवा में टीम नहीं देता, मैं फिर बता रहा हूँ। यदि मेरी टीम चाहिए तो मैंने बोला ना पंद्रह मिनट मुझे दे दीजिए दोस्तों सिर्फ, आप कभी भी रिग्रेट नहीं करेंगे यार कि इतनी अच्छी टीम आपको मतलब इतने कम समय में मिल गई, है ना। तो सिकंदर ने किए थे अपने पूरे ओवर तो बिल्कुल भी नहीं किए, दो ही ओवर इनको करने को मिले, है ना। तो एक बात तो क्लियर है, बैटिंग ऑर्डर देखे तो ज़रा इसका पाँचवें पे, लेकिन अब मुझे लगता है कि शायद इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इनके पास आशुतोष शर्मा है, एक यंगस्टर टैलेंट मिल चुका है, तो शायद सिकंदर ना खेले और लिविंगस्टोन को अपनी जगह वापस मिल जाए। तो फिलहाल के लिए दोनों बाहर जाएंगे। और देखिए ज़रा दूसरी टीम से कौन सा ऑप्शन मिल रहा है हमें, मार्करम का मिल रहा है, सरफराज अहमद का मिल रहा है और रेड्डी को तो रहने दो। तो ये दो विकल्प में मिल रहा है। मार्करम पिछले मैच के हीरो थे, सब जानते हैं, उससे पहले बिल्कुल जीरो थे, लेकिन नहीं नहीं चल तो रहे हैं, तो मार्करम लेना पड़ेगा दोस्तों। और अहमद की बात करें तो ओहो बॉलिंग बैटिंग लगभग दोनों से पॉइंट दे रहे थे। एक बार इनको डिटेल में देखा जाएगा कि सरफराज मतलब कर क्या रहा है। अरे यार ऐड आ गई, सॉरी दोस्तों। SRH ये रहा दोस्तों, चेन्नई को हरा के आ रहे हैं, शायद उनके घर में थे, कहाँ पे थे देखें ज़रा, नहीं हैदराबाद में था मैच। तो यहाँ पे शहबाज अच्छा ऊपर आए थे, यहाँ पे बैटिंग करने, शहबाज अहमद बैटिंग करने ऊपर आ गए थे और ओवर ओवर एक ही किया था, मतलब बॉलिंग में कोई खास हेल्प नहीं करेंगे। तो शहबाज फिर आपकी मर्जी है यार। इससे पहले देखे कब आए थे शहबाज अहमद, एक मैच और भी देखते हैं ना, मतलब परमानेंट ये ऑर्डर है कि नहीं ये भी देखना पड़ेगा ना। देखो एज मैं यूट्यूबर हूँ तो मुझे सब कुछ देखना पड़ता है यार, आप कुछ भी गलती कर सकते हो, UDCRA गलती नहीं कर सकते। तो यहाँ भी दोस्तों लगभग ऊपर तो आ रहा है बंदा, और बॉलिंग बॉलिंग भी एक दो ओवर कर रहा है तो ऐसा सेफ पिक है यार, मतलब ये नहीं आपको कुछ भी नहीं देके जाएगा, थोड़े बहुत पॉइंट तो बंदा देख के जाएगा। बॉलिंग में देखते हैं तो बॉलिंग में दोस्तों नटराजन, पैट कमिंस, ये भुवनेश्वर और मार्कंडे, तो ये तीन चार विकल्प आपको यहाँ पे दिए जा रहे हैं। एक बार ज़रा देखा जाए तो उनतीस, इकतालीस, अच्छा हर मैच में विकेट तो ये बंदा ज़रूर लेगा, हर मैच में ये बंदा विकेट लेगा। नटराजन उनतीस, तिरासी, नटराजन भी विकेट ज़रूर लेगा हर मैच में। भुवी, भुवी नहीं लेगा दोस्तों, भुवी पिछले मैच में ही विकेट मिला केवल। मार्कंडे छोड़ दीजिए, लेकिन हाँ मार्कंडे कुछ खास नहीं कर रहा। एक बार ज़रा पंजाब की बॉलिंग देखें, रबाडा, रबाडा लेना पड़ेगा, बावन, सैंतीस, अट्ठावन, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि रबाडा विकेट ना ले। चार, बावन, जीरो, छप्पन, ये किस्मत की धनी है दोस्तों, ये भी किस्मत के धनी है, लेकिन विकेट I think लेके जाएंगे। हर्षल पटेल भी किस्मत के धनी है। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी मर्जी है, मतलब आप लेना चाहो कि नहीं तो ये आपके ऊपर है दोस्तों। एक बार ज़रा टीम का बैलेंस देख लेते हैं यहाँ पे, क्योंकि बॉलिंग कोई भी विकेट लेके जा सकता है। आप देख रहे हो मैंने ज़्यादा तवज्जो बैट्समैन को दी है यहाँ पे, क्योंकि मुल्लापुर का स्टेडियम बैटिंग के लिए बना है, हमारे तो पास में ही है तो हमें तो पता है। तो यहाँ पे आप लोग देखो मैंने रब-, दो, दो बॉलर लिए हैं, इनका तो केवल एक ही लिया है। तो यहाँ पे आप लोग नटराजन को ले सकते हो, मतलब जिसकी पहले बॉलिंग है उसका प्लेयर आप ले सकते हो। अगर नटराजन वाली टीम के नटराजन, अदरवाइज अर्शदीप, तो जिसकी पहले बॉलिंग है उसका आप प्लेयर ले सकते हो, यहाँ पे आपको फ़ायदा रहेगा। अब दूसरा सबसे बड़ा रीज़न है कैप्टन का, है ना। अब अगर आप लोग देखोगे कुछ बड़े नाम यहाँ पे निकल के आएंगे, जैसे कि Klaasen, Abhishek Sharma, Travis Head, ये कौन है, अमर सैम करन, है ना, ये कुछ नाम निकल के आ रहे हैं। लेकिन मैंने जैसे आपको समझाया, जिसका रोल मैच में सबसे ज़्यादा होगा वो प्लेयर आपके काम आएगा। जैसे ध्यान से सुनना, अगर हैदराबाद की पहले बैटिंग आती है तो क्लासन एक बहुत अच्छा पिक आपके लिए रह सकता है, है ना, समझ रहे हो ना, क्योंकि बैटिंग पूरी आएगी इसकी, आठ दस ओवर भी मिल गए, ये बंदा कैप्टन है, है ना। दूसरी तरफ अगर आपको चाहिए ही ओपनर तो ये दोनों बेस्ट हैं फिर आपके लिए। अभिषेक तो बहुत अच्छा पिक है। सेकेंडली, अगर पंजाब की पहले बैटिंग आती है या बाद में भी बैटिंग आती है तो ये बंदा चौथे नंबर पे आएगा, हालांकि करेगा कुछ नहीं ये तो मुझे पता नहीं, लेकिन चार ओवर प्लस ये बंदा आपको चौथे नंबर पे बैटिंग करके देखे जाएगा। तो एटलीस्ट सी और वीसी में से एक तो आपको सैम करन को बनाना पड़ेगा, ये तो कन्फर्म है, चाहे आप ज़्यादा रिस्क लेके कैप्टन बना दो या कम रिस्क लेके वीसी बना दो। अब बारी आती है कैप्टन की या वाइस कैप्टन, दूसरा प्लेयर कौन सा है, सी वीसी आपके ऊपर है, तो आपको क्लासन दिखेगा एक सबसे बड़ा ऑप्शन, अभिषेक शर्मा दिखेगा। अब आपकी मर्जी है दोनों में से किसे बनाना है, लेकिन अगर आप रिस्क चाहते हो तो बेयरस्टो सबसे बड़ा रिस्क है यार, फिर थोड़ा बहुत तो आपको अपने अकॉर्डिंग अमेंड करना पड़ेगा। अब तो दोस्तों अगर आपको फिर भी फाइनल टीम चाहिए तो मेरी प्राइम टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। टेलीग्राम पे जाके आप मेरी टीम के साथ जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो समाप्त करते हैं, धन्यवाद।